Welcome back everyone, welcome to civil services study. UPSC के लिए टेस्ट नंबर फोर टू फाइव लगाते हैं, फोकस करेंगे करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज डेट हो गई है चार जुलाई 2020। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? पहला है त्रिशूल मिसाइल के सामने लिखा है ज़मीन से हवा में मार करने वाली। दूसरा है अस्त्र प्रक्षेपास्त्र हवा से हवा में मार करने वाला। पिनाका रॉकेट प्रणाली डीआरडीओ द्वारा विकसित। कौन सा करेक्ट है इसमें? देखिए बिल्कुल जो त्रिशूल मिसाइल है वो ज़मीन से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। अस्त्र प्रक्षेपास्त्र जो है वो हवा से हवा में मार करने वाला है। पिनाका रॉकेट प्रणाली जो है वो डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई है। तो ये तो तीनों के तीनों करेक्ट हो गए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो देखिए सारे के सारे करेक्ट हैं। पिनाका डीआरडीओ द्वारा विकसित जो है आर्टिलरी रॉकेट प्रणाली है और त्रिशूल जो है वो ज़मीन से हवा में मार करने वाली कम दूरी की मिसाइल प्रणाली है। तो दूसरा भी सम्मिलित है। और अस्त्र दृश्य सीमा के भी परे, मतलब जितना दिखाई देता उससे भी दूर तक हवा से हवा में मार करने वाला एक प्रक्षेपास्त्र है। तो सारे के सारे करेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, इनमें से किस आधार पर किसी देश के व्यापार घाटे का निर्धारण किया जाता है? बताइए। इनमें से किस आधार पर किसी देश के व्यापार घाटे का निर्धारण किया जाता है? उस देश की प्रति व्यक्ति आय से या राष्ट्रीय घरेलू उत्पाद से, आयात निर्यात से या फिर वस्तु की मांग और आपूर्ति से, किससे? देखिए किसी देश के व्यापार घाटे का निर्धारण किया जाता है आयात निर्यात से। किससे किया जाता है? आयात निर्यात से। तो व्यापार घाटा यानी ट्रेड डेफिसिट का अर्थ है सामान्य शब्दों में निर्यात की तुलना में आयात की अधिकता होना। देखिए जब किसी देश का आयात उसके निर्यात से अधिक होता है तो वह व्यापार घाटे की स्थिति में चला जाता है। व्यापार घाटे का स्पष्ट प्रभाव उस देश की मुद्रा पर देखने को मिलता है। जब आयात अधिक होता है तो विदेशी मुद्रा विशेष रूप से डॉलर में भुगतान होने के कारण देश में विदेशी मुद्रा डॉलर की कमी आती है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। इनमें से कौन सा रेलवे मार्ग स्वर्णिम चतुर्भुज तथा विकीर्ण का भाग नहीं है? कौन सा रेलवे मार्ग है जो स्वर्णिम चतुर्भुज तथा विकीर्ण का भाग नहीं है? दिल्ली कानपुर लखनऊ हावड़ा मुंबई दिल्ली देहरादून हावड़ा। देखिए दिल्ली कानपुर लखनऊ तो है, हावड़ा मुंबई भी है, दिल्ली देहरादून हावड़ा नहीं है, तो देहरादून इसमें है नहीं, तो यहाँ क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
तो देखिए, रेलवे स्वर्णिम चतुर्भुज तथा विकीर्ण में निम्नलिखित मार्ग शामिल हैं। दिल्ली वाया कानपुर लखनऊ से हावड़ा और दिल्ली वडोदरा अहमदाबाद से मुंबई, दिल्ली आगरा वारंगल से चेन्नई और हावड़ा चेन्नई है, चेन्नई मुंबई है और हावड़ा मुंबई है। देहरादून इसमें शामिल नहीं है। देहरादून स्वर्णिम चतुर्भुज तथा विकीर्ण मार्ग में स्थित नहीं है। देखिए, रेलवे के हाल ही में इंडियन रेलवे के जो है प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन की बात हो रही है। देखते हैं क्या होता है आगे। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। हाल ही में समाचारों में आया पद पद का नाम क्या है? जिलेंडिया। जिलेंडिया क्या है? ये नाम आपने पहले भी सुना होगा, ऐसा नहीं है कि नया है। है क्या ये? क्योंकि इसका उत्तर अब पूर्ववर्ती उत्तर की तुलना में बदल गया है। जिलेंडिया है एक महाद्वीप। और कहाँ है ये महाद्वीप? हिंद महासागर में स्थित। गलत। दक्षिण चीन सागर के क्षेत्र का भाग भी नहीं है ये, अटलांटिक महासागर का द्वीप भी नहीं है। वर्तमान में ये प्रशांत महासागर में स्थित एक महाद्वीप है। क्या है? एक कॉन्टिनेंट की श्रेणी में आ गया है ये, प्रशांत महासागर में स्थित है। सी है इसका आंसर। और हाल ही में न्यूज़ में है ये। तो देखिए, जीलैंडिया ऑस्ट्रेलिया के पूर्व में पाँच मिलियन वर्ग किलोमीटर का एक महाद्वीप है, जो वर्तमान न्यूजीलैंड के नीचे है। यह पृथ्वी के क्रस्ट के डूबे हुए टुकड़ों का एक समूह है, जो लगभग पिचासी मिलियन वर्ष प्राचीन गोंडवाना लैंड से अलग हो गया था। 1990 के दशक में वैज्ञानिकों ने विशाल जल निकाय के नीचे ठोस स्थल की खोज की थी, जिसे वर्ष 2017 में औपचारिक रूप से महाद्वीप का दर्जा दिया गया। वर्ष 2017 तक जीलैंडिया को मेडागास्कर द्वीप की तरह सूक्ष्म महाद्वीप के रूप में वर्गीकृत किया गया था, लेकिन अब नहीं। तो याद रखिएगा, जीलैंडिया है कहाँ पर? ये प्रशांत महासागर में स्थित एक महाद्वीप है। नाम क्या है इसका? जीलैंडिया। देखिए, द्वीप क्या होते हैं? द्वीप, कोई द्वीप क्या है? जो चारों तरफ से समुद्र से घिरा हो, पानी से घिरा हो, वो द्वीप है। लेकिन इसी का अगर ब्रॉड स्तर हो जाता है ना, तो वो क्या हो जाता है? महाद्वीप हो जाता है। क्या हो जाता है? महाद्वीप होता है। और भारत क्या है? भारत एक उपमहाद्वीप है, क्योंकि वो तीनों तरफ से देखा जाए तो सागर से या महासागर से घिरा है, लेकिन ऊपर से तो लैंडलॉक्ड है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। इसे डांसिंग लेडीज़ या स्वान फ्लावर्स के रूप में जाना जाता है। इसे किसे? इन चारों में से किसी एक की बात हो रही है। यह पत्थर पर उगने वाला पौधा है जो आमतौर पर सदाबहार वनों के उपरांत जो चट्टानी ढलान होते हैं उन पर उगता है। और हाल ही में इसे तीस्ता नदी घाटी क्षेत्र के पास सिक्किम हिमालय में लगभग 136 वर्षों के अंतराल के बाद एक बार फिर से खोजा गया है।
इसे गंभीर रूप से लुप्तप्राय यानी क्रिटिकल इंडेंजर्ड श्रेणी में वर्गीकृत किया गया है। निम्नलिखित में से किसका विवरण कर रहा है उपर्युक्त परिच्छेद? किसकी ओर संकेत कर रहा है, किस पौधे की ओर संकेत कर रहा है? रेफसीलिया, बुल्फिया, घटपर्णी या फिर ग्लोबा एंडरसोनी। देखिए उसका उत्तर घटपर्णी नहीं है, रेफसीलिया नहीं है, ना ही है बुल्फिया। इसका आंसर ऑप्शन नंबर एक ग्लोबा एंडरसोनी। तो ग्लोबा एंडरसोनी पौधों की एक प्रजाति है, पौधे की एक प्रजाति है जिसे हाल ही में तीस्ता नदी घाटी के पास सिक्किम हिमालय में लगभग 136 वर्षों के बाद जो है पुनः खोजा गया है। यह जो प्रजाति है मुख्य रूप से तीस्ता नदी घाटी क्षेत्र तक ही सीमित है और जिसमें सिक्किम हिमालय और दार्जिलिंग पर्वत श्रृंखला जो है शामिल है। इस पौधे को आमतौर पर डांसिंग डांसिंग लेडीज़ अथवा स्वान फ्लावर्स के रूप में जाना जाता है। इसका फूल होता है सफ़ेद रंग का और इसका आधार जो है वो पीला होता है। इसे गंभीर रूप से लुप्तप्राय यानी क्रिटिकली इंडेंजर्ड और संकीर्ण रूप से स्थानिक के रूप में जो है वर्गीकृत किया गया है। नैरोली एंडेमिक संकीर्ण रूप से स्थानिक प्रजाति है और क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। ये 136 वर्षों के बाद खोजा गया इसको सिक्किम हिमालय में। तो आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। सू थर्टी एम के आई के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। सू का मतलब है सुखोई थर्टी। तो यह रूस के सुखोई और भारत के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सहयोग से निर्मित लंबी दूरी का एक फाइटर जेट है। एक उड़ान में यह 3000 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकता है तथा इसमें हवा में ही ईंधन भरा जा सकता है। 3000 किलोमीटर की दूरी हो गई, लगभग पूरा नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया कवर कर लेगा ना। तीन हज़ार दो सौ निन्यानवे ऐसी कुछ है ना दूरी यहाँ की, इस स्थल की दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे के लपेटे में कुछ है। तो बिल्कुल करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट, पहला भी करेक्ट है। ये रूस के सुखोई और भारत के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सहयोग से निर्मित लंबी दूरी का फाइटर जेट है ये। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो देखिए सरकार द्वारा बारह हज़ार करोड़, कितने करोड़, बारह हज़ार करोड़ रुपए की अनुमानित लागत के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड से बारह Sukhoi Su thirty M K I jet विमान खरीदे जाएंगे। बात करें सुखोई थर्टी एम के आई के बारे में तो देखिए यह रूस के सुखोई और भारत के हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के सहयोग से निर्मित लंबी दूरी का एक फाइटर जेट है। एक उड़ान में यह तीन हज़ार किलोमीटर की दूरी तय कर सकता है तथा इसमें हवा में ही ईंधन भरा जा सकता है।
देखिए, रक्षा के क्षेत्र में जो है बजट बढ़ाने की और क्या नाम है गति दिखाने का बिल्कुल मौका है इस समय, और होना भी चाहिए क्योंकि सीमा विवाद चल रहा है भारत और चीन के बीच, कुछ भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। पिनाका। पिनाका सभी मौसम में मार करने वाली मुक्त उड़ान पर आधारित आर्टिलरी रॉकेट प्रणाली है। इसमें निम्नलिखित में से क्या-क्या शामिल है? देखिए, कुछ ये है पिनाका, ये लोडेड है इस ट्रक के ऊपर और इस तरह से मारक क्षमता मार रही है ये। अब इसमें क्या-क्या शामिल है? Multi barrel rocket launcher, replacement vehicle और रडार प्रणाली। देखिए, रिप्लेसमेंट व्हीकल तो है ही है, ये ट्रक के ऊपर है, इस पर हट भी जाएगी ना, इसे लाद के ले जाया जा सकता है, तो ये करेक्ट हो गया। मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर भी है, लॉन्च हो रहा है ना, रडार प्रणाली भी है इसमें, तो सारे के सारे हैं। डी है इसका आंसर, उपरोक्त सभी। तो देखिए, पिनाका जो है रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा विकसित सभी मौसम में ऑल वेदर है ये, सभी मौसम में मार करने वाली मुक्त उड़ान पर आधारित एक आर्टिलरी रॉकेट प्रणाली है। इसमें रॉकेट है, मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है, बैटरी कमांड पोस्ट है, लोडर कम रिप्लेसमेंट व्हीकल है, रिप्लेसमेंट व्हीकल है और क्या है, रडार भी है इसमें। अब क्यों पूछे जा रहे हैं प्रश्न, सभी को पता होगा। हाल ही में भारत चीन के बीच जारी सीमा गतिरोध के मद्देनजर भारत सरकार की रक्षा अधिग्रहण परिषद डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल डीएसी ने लगभग उनतालीस हज़ार करोड़ रुपए रक्षा के खरीद प्रस्तावों को मंजूरी दी है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? एक तरफ है टाइगर रिजर्व और दूसरी तरफ है राज्य। बक्सा के सामने लिखा वेस्ट बंगाल, डम्फा के सामने लिखा अरुणाचल प्रदेश और पलामू के सामने लिखा बिहार। देखिए, इसका पहले भी नाम सुना होगा इन सभी का, आपने पता भी होगा बहुतों का उत्तर इनमें से। और टाइगर रिजर्व है ये बक्सा वेस्ट बंगाल में करेक्ट है। दम्फा अरुणाचल प्रदेश में नहीं है। दम्फा कहाँ पर है? मिजोरम में। कहाँ पर है दम्फा? मिजोरम में है। और पलामू कहाँ पर है? झारखंड में है पलामू, बिहार में नहीं है। पलामू कहाँ पर है? झारखंड में। तो करेक्ट तो केवल एक ही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्यों पूछा गया है प्रश्न? देखिए, अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2018 के अनुसार भारत में बाघों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? दो हज़ार नौ सौ सड़सठ हो गई है। यह भारत के लिए एक ऐतिहासिक उपलब्धि है क्योंकि भारत ने बाघों की संख्या को दो गुना करने का लक्ष्य जो है वो चार वर्षों में रखा था, लेकिन चार वर्ष से पहले ही प्राप्त कर लिया है। सर्वेक्षण कहता है कि भारत में मध्य प्रदेश और उसके बाद कर्नाटक में बाघों की संख्या सबसे अधिक है, किंतु बाघों की संख्या में हुई वृद्धि उन सभी अठारह राज्यों में एक जैसी नहीं हुई जैसा सोच रहे थे हम।
और जहाँ बाघ पाए जाते हैं। जैसे कि अगर तीन टाइगर रिजर्व को ले लिया जाए, जैसे कि बक्सा पश्चिम बंगाल का, मिजोरम का डम्फा और पलामू झारखंड में जो है बाघों की अनुपस्थिति दर्ज की गई, यहाँ वृद्धि बिल्कुल भी नहीं हुई। तो ये सब पता होना चाहिए आपको। चलिए अगले प्रश्न की तरफ देखते हैं। शिवालिक पर्वत, शिवालिक श्रेणी देश के निम्नलिखित में से किन चार राज्यों को जोड़ती है, बताइए। शिवालिक श्रेणी निम्नलिखित में से किन चार राज्यों को जोड़ती है? देखिए हिमाचल प्रदेश है इसमें, उत्तराखंड भी है इसमें, हरियाणा भी है इसमें और उत्तर प्रदेश है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो शिवालिक श्रेणी देश के चार राज्यों उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और उत्तर प्रदेश को जोड़ती है। यहाँ के शिवालिक वन तैंतीस हज़ार दो सौ बीस हेक्टेयर क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश के उत्तरी सिरे में शिवालिक श्रेणी की तलहटी में स्थित हैं। देखिए ये प्रश्न क्यों पूछा जा रहा है, क्योंकि हाल ही में सहारनपुर मंडल के आयुक्त ने उत्तर प्रदेश सरकार को सहारनपुर मंडल में आने वाले शिवालिक वन को टाइगर रिजर्व घोषित करने का प्रस्ताव दिया है। यदि सरकार इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेती है तो कौन सी सरकार? उत्तर प्रदेश की सरकार। तो उत्तर प्रदेश का यह चौथा टाइगर रिजर्व हो जाएगा। इससे पहले उत्तर प्रदेश में तीन टाइगर रिजर्व मौजूद हैं। इम्पोर्टेंट है, यूपीपीएससी के दृष्टि से याद होने चाहिए आपको। जैसे उत्तर प्रदेश के तीन कुल टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं, जिसमें पीलीभीत टाइगर रिजर्व है और क्या है, अमानगढ़ टाइगर रिजर्व है और दुधवा टाइगर रिजर्व है। इसका तो सभी को पता होगा, तो याद रखना तीनों के नाम, Pilibhit tiger reserve, Amangarh tiger reserve और Dudhwa tiger reserve. Question number दस पर आ जाइए। हाल ही में कहाँ पर देश के प्रथम प्लाज्मा बैंक की शुरुआत की गई है? ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि पहला है पूरे भारत का प्लाज्मा बैंक, इसकी शुरुआत की गई है दिल्ली में। कहाँ पर की गई है? दिल्ली। तो हाल ही में देश की राजधानी दिल्ली में स्थित यकृत एवं पित्त विज्ञान संस्थान, the institute of liver and biliary science I L B S में भारत के प्रथम plasma bank, India's first plasma bank की शुरुआत की गई है। कहाँ पर? दिल्ली में, याद रखना। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्लाज्मा दानकर्ता के संदर्भ में सही है? पहला स्टेटमेंट है 18 से 60 वर्ष तक की आयु के ऐसे लोग जिनका वजन 50 किलोमीटर से कम नहीं है, कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज हेतु अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। प्लाज्मा दानकर्ता के कोरोना संक्रमण के ठीक होने के 30 दिन के बाद ही प्लाज्मा दान किया जा सकता है। प्लाज्मा जिले के किसी भी सरकारी अस्पताल में दान किया जा सकता है। प्लाज्मा दान करने के लिए जारी किया गया नंबर दस इकतीस है।
देखिए यहाँ पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। अठारह से साठ वर्ष तक की आयु के ऐसे लोग जिनका वजन पचास किलोग्राम से कम नहीं है, कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज हेतु अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। तो करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट। प्लाज्मा दानकर्ता के कोरोना संक्रमण के ठीक होने के चौदह दिनों के बाद ही प्लाज्मा दान किया जा सकता है। तीस दिन नहीं है इसमें, चौदह दिन है, तो एलिमिनेट कर दो इसको। प्लाज्मा जिले के किसी भी सरकारी अस्पताल में दान नहीं किया जा सकता। अगर जिले के किसी भी सरकारी अस्पताल में दान किया जा सकता तो प्लाज्मा बैंक क्यों बनाया जाता भारत का एकमात्र दिल्ली के अंदर। प्लाज्मा दान करने के लिए जारी किया गया नंबर दस इकतीस है, इस पर फ़ोन करके आप कर सकते हो। तो यहाँ एक्चुअली दो स्टेटमेंट करेक्ट हो गए हैं, पहला करेक्ट है और डी करेक्ट है दूसरा, और सी गलत है। ऐसा परीक्षा में नहीं होता, आपको फ़िलहाल याद करने के लिए ये याद रखना पड़ेगा। तो देखिए कोरोना महामारी के इलाज में प्लाज्मा थेरेपी की उपयोगिता को देखते हुए दिल्ली में प्लाज्मा बैंक की शुरुआत की गई है। कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के बाद ठीक होने वाले मरीज चौदह दिनों के बाद अपना प्लाज्मा इस प्लाज्मा बैंक में दान कर सकते हैं, क्योंकि वो कोरोना से लड़े, ठीक हो गए, उनके पास एंटीबॉडी है, तो उनका प्लाज्मा जो है यूज़ होगा दूसरे व्यक्तियों को सही करने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए, उनका कोरोना भगाने के लिए। लेकिन चौदह दिन की वैधता है इसमें, मतलब चौदह दिन तक, चौदह दिन के बाद ही, तीस दिन लंबा समय, तीस दिन नहीं चौदह दिन के बाद, तो गलत है वो स्टेटमेंट। अब प्लाज्मा दानकर्ता दस इकतीस या व्हाट्सअप नंबर है ये, इस पर कॉल करके जो है अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। लेकिन सरकार दानकर्ताओं से संपर्क करेगी और यह सुनिश्चित भी करेगी कि वे प्लाज्मा दान करने के पात्र हैं भी या नहीं। तो अठारह से साठ वर्ष तक की आयु के ऐसे लोग जिनका वजन पचास किलोग्राम से कम नहीं है, कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज हेतु अपना प्लाज्मा दान कर सकते हैं। और प्लाज्मा दानकर्ता के कोरोना संक्रमण से ठीक होने के चौदह दिन बाद ही जो है प्लाज्मा दान किया जा सकता है, तीस दिन की वैधता नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किसी एक समूह अथवा व्यक्ति किसी एक देश में, किसी एक देश के व्यवसाय अथवा निगम में स्थायी हितों को स्थापित करने के उद्देश्य से जो है किया गया निवेश है। भारत में चीन से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई वित्तीय वर्ष 2018-19 में दो सौ उनतीस मिलियन डॉलर से वित्तीय वर्ष 2019-20 में एक सौ तिरसठ दशमलव सात आठ मिलियन डॉलर तक पहुंच गया। ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं या कोई एक इनमें से करेक्ट है, बताइए क्या है इसका उत्तर। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश।
देखिए, पहला वाला भी करेक्ट है, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किसी एक समूह अथवा व्यक्ति द्वारा किसी एक देश के व्यवसाय अथवा निगम में स्थायी हितों को स्थापित करने के उद्देश्य से किया गया निवेश है। और भारत में चीन से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश वित्तीय वर्ष 2018-19 में दो सौ उनतीस मिलियन डॉलर से वित्तीय वर्ष 2019-20 में एक सौ तिरसठ दशमलव सात आठ मिलियन डॉलर तक पहुंच गया है। तो ये दोनों के दोनों करेक्ट हैं, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो बारह प्रश्न थे, अच्छे से इनका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार। धन्यवाद।